नमस्कार दोस्तों, नसरल्लाह के उत्तराधिकारी का हुआ खात्मा, हिज्बुल्लाह की ताकत घटी, बोले इजरायली PM नेतन्याहू। वीडियो में इजरायली प्रधानमंत्री ने Lebanon के लोगों को संबोधित किया। उन्होंने Lebanon के लोगों से खुद को हिज्बुल्लाह से आज़ाद करने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि इजराइल को अपनी रक्षा करने का अधिकार है। नेतन्याहू ने दावा किया कि हिज्बुल्लाह इस समय बीते कई वर्षों की तुलना में सबसे कमज़ोर है। इजराइल और Lebanon के आतंकवादी संगठन हिज्बुल्लाह के बीच लड़ाई बढ़ती जा रही है। हिज्बुल्लाह इजराइल में हवाई हमले कर रहा है और वहीं Lebanon में इजराइल का ऑपरेशन जारी है। इस बीच इजरायली PM बेंजामिन नेतन्याहू ने मंगलवार को कहा है कि इजराइल बलों ने हिज्बुल्लाह के मारे जा चुके चीफ हसन नसरल्लाह के उत्तराधिकारी को ख़त्म कर दिया है। पहले से रिकॉर्ड किए गए वीडियो में मैसेज में नेतन्याहू ने कहा है कि हमने हिज्बुल्लाह की ताकत को कम कर दिया है, हजारों आतंकवादियों को मार गिराया, जिसमें खुद नसरल्लाह, उसका उत्तराधिकारी और यहां तक कि उत्तराधिकारी का विकल्प भी शामिल है। हालांकि नेतन्याहू ने खुलकर किसी का नाम नहीं लिया। इससे पहले इजरायली रक्षा मंत्री यावे गैलेंट ने कहा था कि मारे जा चुके हिज्बुल्लाह चीफ हसन नसरल्लाह के संभावित उत्तराधिकारी हसेम सफीनी को संभवतः मार दिया गया है। न्यूज एजेंसी रॉयटर्स ने बताया कि यह स्पष्ट नहीं है कि नेतन्याहू ने किसे उत्तराधिकारी का विकल्प कहा है। वीडियो में इजरायली प्रधानमंत्री ने Lebanon के लोगों को संबोधित किया। उन्होंने Lebanon के लोगों से खुद को हिज्बुल्लाह से आज़ाद रहने के लिए कहा है। उन्होंने कहा है कि इजराइल को अपनी रक्षा करने का अधिकार है। नेतन्याहू ने दावा किया है कि हिज्बुल्लाह इस समय बीते कई वर्षों की तुलना में सबसे कमज़ोर है। लेबनानी लोगों को संबोधित करते हुए नेतन्याहू ने इस उनसे बदलाव के अवसर का लाभ उठाने की अपील करते हुए कहा है कि अब आप अपने देश को वापस ले सकते हैं और इसे शांति और समृद्धि के रास्ते पर वापस ला सकते हैं। नेतन्याहू का बयान क्षेत्र में चल रहे तनाव के बीच आया है, जहां हिज्बुल्लाह की लंबे समय से बड़े पैमाने पर सैन्य उपस्थिति रही है। ये थी अब तक की इजराइल और Lebanon की अपडेट। सो आगे जो भी न्यू अपडेट आती है मैं उस पर वीडियो लाता रहूँगा। Thank for listening and do like subscribe for more update. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।